Hello students, how are you? कैसे सब मजे में? तो आज का हमारा चैप्टर कौन सा है? ऑक्सीलेशन या आवर्ती गति। ठीक है, हाँ। तो आवर्ती गति में क्या पढ़े थे, याद आ रहा कुछ? नहीं आ रहा है। तो आवर्ती गति में जो मैंने पढ़ाया था तो उसी का शॉर्ट नोट्स जो है उसको <clears throat> उस पर फोकस करेंगे। और ये तुम लोगों के जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होंगे, जो पीईटी वगैरह के जो भी हैं, आगामी जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसके लिए काफ़ी यूजफुल होंगे। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट। आज के लिए छोटा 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 जो डेफिनेशन है उस पर फोकस करेंगे कि हमने इन दिनों में क्या क्या पढ़ा। अभी टॉपिक पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन बीच में फोकस कर दे रहा हूँ। तो आज का जो शुरू में हम टॉपिक देखे थे, जब चैप्टर को हम स्टार्ट किए थे, सबसे पहला देखे थे हम आवर्ती गति। क्या देखे थे हम? आवर्ती गति। इसको हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही मैं बता रहा हूं, आवर्ती गति। क्या लिखा है ये, इधर देखिए, आवर्ती गति, इसको हम बोलते हैं periodic motions. Periodic motion, P E R I O D I C, periodic motion. तो अभिषेक जी, अभिषेक जी आपसे बात कर रहे हैं। What is the definition of periodic motion? तो किसी पिंड की गति वह गति है, किसी भी पिंड की वह गति जो एक रेगुलर नियमित समयांतराल के बाद अपने स्वयं को दोहराती है। जैसे तुम एक, एक इधर देखो, एक बॉ-, इसके सामने एक बॉल, यानी खंबे के सामने, ख-, खंबे के चारों ओर क्या करते घूमते हो ना, बार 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 बार, जैसे घड़ी की जो सुई है अपने गति को दोहराती है ना एक निश्चित में। अभी 11 बजा है, फिर 12 बजेगा, 1 2 3 बार फिर 11 बजेगा, फिर ये रिपीट होता रहता है ना। जैसे जितने भी प्लानेट हैं, इधर देखो मैं तब जितने भी प्लानेट है वो सन के चारों रिवॉल्व करते हैं ना। तो किसी भी पिंड की ऐसी गति जो एक नियमित टाइम पीरियड के बाद स्वयं को दोहराती है, उसको हम बोलते हैं पीरियोडिक मोशन। ठीक, इज, अब इंग्लिश मीडियम में क्या लिखा हो, is that motion, if is that motion of a body which repeats itself after regular interval of time. Clear हुआ? क्लियर? तो अब एक चीज मैंने समझाया था आप लोगों को कि प्रत्येक सरल आवर्त गति आवर्ती होती है, परंतु आवर्ती गति सरल आवर्त गति नहीं होती। ठीक है, every simple harmonic motion is the periodic motion, है ना। क्या लिखा था? Every simple harmonic motion is periodic motion is not simple harmonic motion, है ना। Every simple harmonic motion is periodic motion, but every periodic motion is not simple harmonic motion. तो प्रत्येक सरल आवर्त गति आवर्ती होती है, लेकिन आवर्ती गति क्या होती है?
सिंपल हार्मोनिक मोशन नहीं होती है। अब दूसरा देखेंगे अब दोलनी गति, जिसको हम बोलते हैं ऑक्सिलेटरी मोशन, ठीक है, दोलनी गति। तो ऐ-, पिंड की ऐसी गति जिसके दौरान पिंड नियमित समांतर के स्थिर बिंदु के इधर उधर घूमते हैं, क्या बोलते हैं? दोलनी गति। दूसरा क्या था हम देखे थे, ये क्या लिखा है तिवारी जी, इधर देखिए, दोलनी गति, इसको लिखते हैं ऑक्सिलेटरी मोशन। ऑक्सिलेटरी मोशन अभी बैठिए, जब तक हम पढ़ा रहे हैं तब तक बैठिए, ठीक है। तो एक निश्चित बिंदु के इधर उधर, ये हो गया पॉइंट, एक इधर इधर, एक निश्चित बिंदु के इधर उधर क्या करती है, अपनी गति को दोहराती है। ऐसी गति को हम कौन सी गति बोलते हैं? दोलनी गति, ठीक। Oscillatory motion is that motion of a body during which the body moves to and and क्या लिखेंगे, body moves to and fro about a fixed point after regular, regular interval of time, ठीक, क्लियर। अब टाइम पीरियड बताया था हमें, आवर्त काल। तो अब अगला टाइम है टाइम पीरियड। क्या है? टाइम पीरियड, इसको हम बोलते थे आवर्त काल। और किससे रिप्रेजेंट किए थे टाइम पीरियड को? कैपिटल सी से, ठीक है। यही रख दो इसको, and you can go, and you can go, ठीक है। तो time period is that time, है ना, time period is the time taken by a vibrating body to complete one, one है वाइब्रेशन, क्लियर। तो एक कंपन द्वारा या एक कंपन पूरा करने के लिए, ठीक, एक कंपन पूरा करने के लिए किसी कंपनकारी पिंड द्वारा जितना समय लिया जाता है या लिया गया समय, उसका आवर्तकाल कहलाता है, ठीक है। अब अगला बात आती है फ्रीक्वेंसी, इसको हम बोलते हैं आवृत्ति। इसको न्यू से, एन से या एफ से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। एक सेकंड में अपना जितना कंपन पूर्ण कर लेती है, ठीक है, क्या करेंगे, एक सेकेंड में जितना कंपन पूर्ण करती है उसको हम बोलते हैं उसका। तो frequency is the defined as the number of vibration और acceleration completed by a vibrating body in 1 second. तो एक सेकेंड में कंपन करते हुए, एक सेकेंड में कंपन करते हुए पिंड द्वारा पूरे किए गए दोलनों की संख्या को हम आवृत्ति का नाम देते हैं, ठीक है।
और कंपन करते हुए दोलन <clears throat> कण की एक सेकेंड में कंपनों की संख्या आवृत्ति करती है। इसे हम क्या कहते हैं, न्यू से। तो आवृत्ति आवर्तकाल का व्युत्क्रमानुपाती है। The frequency is the inverse of time period. Okay, छोटे छोटे चीज थे ये, नाइन्थ में भी पढ़े थे आप लोग, एट्थ में भी पढ़े होंगे। अब अगला बात होता है डिस्प्लेसमेंट। क्या होता है डिस्प्लेसमेंट? तो डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए बॉडी, ठीक है, जो मैंने लिखा है देखिए ये सब कभी-कभी, या D I S P L A C E, क्या बोलते हैं आप लोग इसको, विस्थापन। ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट का क्या देखो परिभाषा, displacement of a body executing simple harmonic motion is the distance travel by the body in a given instant from its mean position और इक्विलिब्रियम पोजीशन। ठीक है, तो ये कुछ डेफिनेशन रहे हैं आपको, जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से जब आप लोग तैयारी कर रहे होते हैं तो आप लोगों को क्लियर होना चाहिए। तो डेफिनेशन डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट को हम किससे रिप्रेजेंट किए थे, वाई से। तो सरल आवर्त गति करते पिंड का विस्थापन इसकी माध्य साम्य स्थिति से दिए गए क्षण में पिंड द्वारा क्या होता है, तय की गई दूरी होती है। ठीक है, क्या लिखे हिंदी मीडियम में अच्छे से लिख लीजिए। ठीक है, हम्म। क्या लिखेंगे अब इसके बाद आती है एम्पलीट्यूड, जिसको हम क्या बोलते हैं, आयाम, जो कि अधिकतम वैल्यू होती है इसकी ना। तो हाँ, तो हम डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहे थे, विस्थापन, इसको हम y या x से रिप्रेजेंट करते थे, है ना, x equal to A omega A sine omega T लिखते थे ना। तो डिस्प्लेसमेंट का डेफिनेशन क्या दिए थे हमने, सरल आवर्त गति करते पिंड का विस्थापन इसकी माध्य या साम्य स्थिति से दिए गए क्षण में पिंड द्वारा जितनी भी दूरी तय की गई जाती है उसको हम। अब बात आती है एम्पलीट्यूड का, आयाम। ठीक है, आयाम इसको हम बोलते हैं एम्पलीट्यूड।
इसको रिप्रेजेंट करते हैं किससे, ए से या फिर कैपिटल ए से भी रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट की चर्चा इसमें हम करेंगे। <clears throat> तो amplitude of a body executing simple harmonic motion is the maximum distance travel by the body, ठीक है, फ्रॉम इट्स मीन और इक्विलिब्रियम पोजीशन। तो क्या बोला मैंने, सरल आवर्त गति जो कण कर रहा है तो उस कण का जो अधिकतम विस्थापन होगा उसको हम आयत कहते हैं, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। तो amplitude of body executing simple harmonic motion is the maximum distance travel by the body from its mean और इक्विलिब्रियम पोजीशन। ठीक है, तो कोई पिंड यदि सरल आवर्ती करता है, ठीक है, तो उस पिंड का जो आयाम होता है उसकी माध्य श्याम स्थिति से पिंड द्वारा, उसकी माध्य माने जो मीन पोजीशन, माध्य साम्य स्थिति से जो अधिकतर दूरी तय कर लेता है। जैसे मैं यहाँ से गया, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट तय किया, अपने घर से पाँच किलोमीटर निकल गया, ठीक है, पाँच किलोमीटर से वापस आया, तो मेरे द्वारा अधिकतम तय की गई दूरी कितना है, पाँच किलोमीटर। और मैं जैसे मेरा घर है, मीन पोजीशन है, तो मैं मान लो पाँच किलोमीटर इधर गया, पाँच किलोमीटर इधर गया, तो अपना समय से, अपने मीन पोजीशन से, अपने घर से जितना दूरी तय किया हूँ, अधिकतम दूरी पाँच से आगे नहीं गया, वहाँ थक गया, थकने के बाद वापस आ गया, तो मेरे द्वारा अधिकतम तय की गई दूरी जो होती है कितने साम्य स्थिति से जो मेरी विस्थापन होगी वो पाँच किलोमीटर है। ठीक है, अब एक चीज़ मैंने और बताया था आपको, है ना, तो एक कण की गति है ना, मान लो कोई कण है गति कर रहा है, तो सरल गति कब होगा, यदि विस्थापन है ना उसके यानी कोणीय त्वरण उसके विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होगा, है ना। यदि कोई कण <clears throat> सरल आवर्त गति कर रहा है, यदि कोई कण सरल आवर्त गति कर रहा है तो उस कण का त्वरण जो होगा क्या होगा, अनुक्रमानुपाती के उसके विस्थापन के। अब आप लोग बोल रहे होगे कि यहाँ पर निगेटिव साइन को मैंने क्यों इंडिकेट किया है, ठीक है, तो निगेटिव साइन क्या इंडिकेट करता है कि त्वरण की दिशा विस्थापन की दिशा के क्या होता है, अपोजिट होता है। ठीक है, समानुपाती होगा और उसके विपरीत होगा। ठीक, त्वरण विस्थापन के विपरीत दिशा में करता है। A particle executing simple harmonic motion, it alpha is the directly proportional to minus y. Negative sign indicate या शोज that the acceleration, ठीक है, अल्फा है ना, एक्सेलरेशन किससे रिप्रेजेंट किया, alpha is always directed in the direction opposite to that at its displacement y, ठीक है। तो इसके विस्थापन के विपरीत दिशा में होता है कौन, त्वरण, और उसके क्या होता है, समानुपाती विपरीत दिशा में होता है। अगला नंबर देख लेते हैं कि सरल आवर्त गति करते हुए कण का आवर्तकाल क्या हम दिए थे, टाइम पीरियड का सूत्र जो दिए थे T equal to two pi, और यहाँ पर क्या था, विस्थापन बटे त्वरण था ना, क्लियर। तो इसको हम बोलते हैं जड़त्व, है ना, जड़त्व बोलते थे, इनर्शिया फैक्टर और स्प्रिंग नितांक, या जड़त्व बटे स्प्रिंग नितांक, ठीक है, इनर्शिया फैक्टर, तो स्प्रिंग कांस्टेंट, ठीक है, स्प्रिंग कांस्टेंट, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट ये आपका क्या था, टाइम पीरियड का फॉर्मूला था। चलिए क्वेश्चन लिखते हैं, इसी बेस पर एक क्वेश्चन कराते हैं। आज के लिए बस इतना ही टॉपिक है। और एक मैं क्वेश्चन आप लोगों को कराता हूँ। मान लो दो कण हो, इसको फोकस किए हम थोड़ा सा, और इसके बेस पर कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी कराएंगे। अब आप लोग मेरी अगली वीडियो देखना ना भूलें, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसी के बेस पर होगा। जो रीजनल इंजीनियरिंग एग्ज़ाम्स जो होंगे, डेट्स वगैरह आ गए हैं और वो शायद जून वगैरह में होंगे, पॉलिटेक्निक के और इंजीनियरिंग के एग्ज़ाम स्टेट लेवल पर जो होते हैं, तो उसकी तैयारी आप लोगों का अच्छे हो जाएगा। तो दो कण हैं जो कि सरल आवर्त गति करते हैं, उसके विस्थापन का सूत्र दिया हुआ है, तो उनके आयामों का अनुपात निकालना है। Two simple harmonic motions are represented है, मान लो दो पार्ट है, तो एक्स वन इक्वल टू मान लो हम देते कुछ भी आप लोग सोच सकते हो, five sine two pi t plus pi by four, ये पहला कण है, तो उसके विस्थापन का समीकरण है। वैसे ही दूसरा कण होगा x two equal to five root over two कर देते हैं, ठीक है। देखिए बहुत आसान है एकदम, साइन टू पाई टी है ना, ये थोड़ा सा डिफरेंट है। इसके लिए आप लोगों को जो बायो वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो जो न्यूमेरिकल्स करवाए थे, टूल्स जो करवाए थे मैथमेटिक्स टूल्स, उसको आप लोग ध्यान रखें। Two pi t plus cos two pi t, ठीक है। तो हमारा विस्थापन का था y equal to A sine omega t. तो ये क्या है, आयाम है। तो इसका आयाम इन दोनों का आयामों का अनुपात हमको निकालना है, ठीक है। तो पहला इक्वेशन में आयाम है, क्लियर है, इस फॉर्म में है, ओमेगा टी प्लस फाइव ही लेते थे ना, ओमेगा टी प्लस फाइव ये फॉर्मूला था हमारा, ठीक है। तो पहले कंडीशन में तो आयाम दिख रहा है, लेकिन दूसरे कंडीशन में जो है आयाम इसको हम नहीं बोल सकते, क्योंकि ये साइन कॉस दोनों के फॉर्म में है, तो हमको साइन कर्व के अनुसार इसको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए आप लोगों को इसको हमको मल्टीप्लेशन करना पड़ेगा। एक्स टू को ध्यान रखिए, five into two upon two root over two, इसको कर सकते हैं पर sine two pi t plus cos two pi t, ठीक है। अभी कितना हो जाएगा, टेन हो गया, रूट टू बाई टू, तो इसको क्या किए root two upon root two से मल्टीप्लिकेशन कर दिए। रूट टू रूट टू कितना हो गया, टू हो गया, टू से कट जाएगा, बचे कितना टेन बाई रूट टू, ऐसा कुछ आएगा हमारा। छोटे क्लास में इसको ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए मैं इसको क्या किया हूँ, है ना, टेन कर दिए, रूट टू बाई टू, इसको रूट टू रूट टू से हम मल्टीप्लिकेशन कर दिए, तो ten into two upon two root two, तो टू टू कट गया, अब बचा क्या टेन बाई रूट टू, तो ये हो जाएगा टेन बाई रूट टू, है ना, और sine two pi t plus cos two pi t हो गया। अब हम इसको मल्टीप्लिकेशन करते हैं अंदर में, ठीक है, तो टेन हो गया, है ना, sine two pi t into one by root two plus cos two pi t into one by root two, ठीक है। अब आपको पता है साइन ए प्लस बी का जो फार्मूला होता है sine A cos B plus cos A sine B, तो इसको हम लिख सकते हैं कॉस पाई बाई फोर की वैल्यू होगी one by root two forty five degree, sine two pi t cos pi by four plus cos two pi t और साइन पाई बाई फोर। तो ये किस फॉर्म में आ गया, साइन ए प्लस बी। ये एक फार्मूला मैंने बताया था, आप लोग पढ़ोगे साइन ए प्लस बी का क्या फॉर्म होता है, sine A cos B plus cos A sine B. ये फार्मूला में हम इसको लाएंगे। एक्स टू की वैल्यू चल रही है, साइन है ना two pi t plus pi by four, ये हो गया, दोनों इस फॉर्म में आ गया, एक ये आ गया हमारा और ये इस फॉर्म में आ गया।
अब दोनों को डिवाइड कर दो, X one by X two, और ए वन कितना निकला हमारा फाइव है, ए टू कितना है टेन है, ये आयाम हो गए, तो फाइव बाई टेन। तो इसको टू से जब डिवाइड कर दो, फाइव वन जा फाइव टू जा टेन, तो दोनों के आयाम सॉरी आयामों का जो अनुपात होगा A one ratio A two one ratio two, ठीक। तो इनके आयामों में अनुपात कितना निकल गया वन रेशियो टू। तो ये मैंने कुछ ऑसिलेशन चैप्टर जो दोलन पढ़ाए थे उसका इम्पोर्टेंट जो थिंग था उसको हम क्या किए, फोकस किए और उसके आधार पर एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन दिए। अब क्वेश्चन देखिए चैप्टर फिनिश नहीं हुआ है, इसके बाद अगला टॉपिक हमारा होगा potential energy and kinetic energy. जो मैंने सरल आवर्ती गति जो कर रहा है कण उसकी ऊर्जा के पदों में कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, वीडियो को अंत तक देखिए। Okay, thanks for watching.